हाय, मैं हूँ Samiya Khan. Welcome to Khana Khazana channel. आज हम बनाएँगे tandoori chai की रेसिपी। तो चलिए मैंने यहाँ पे कुछ सामान लिया है, जैसे मैंने थ्री टीस्पून शुगर ली है, टू टीस्पून मैंने चाय पत्ती ली है और मैंने तीन हरी इलायची ली हैं और पाँच इंच के अदरक के टुकड़े को कूट लिया है। देखिए मैंने पाँच इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है और इसे कूट लिया है और मैंने एक कुल्हड़ लिया है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक पैकेट फुल क्रीम लिया है, जिसे मैंने गर्म होने रख दिया है। अब मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी और चाय का जो भी सामान है वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। हरी इलायची मैंने इसमें ऐड कर दी है और अदरक भी, और अब हम इसमें शुगर भी ऐड कर देंगे और पत्ती भी ऐड कर देंगे इसमें। तो चाय का जो भी सामान है मैंने इसमें ऐड कर दिया है। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे ताकि जल्दी से बन। अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और एक तरफ हम कुल्हड़ गर्म होने रखेंगे। अब हम कुल्हड़ को अच्छे से गर्म कर लेंगे। याद रखना कुल्हड़ को बहुत ही अच्छे से गर्म करना है। तो यहाँ हमारी जो चाय है वो मीडियम फ्लेम पे पक रही है। तो देखिए कुल्हड़ को मैं बिल्कुल गैस की फ्लेम को लो करके, मतलब मीडियम करके हमें कुल्हड़ को सारे साइड से अच्छे से गर्म करना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से। अब हम इसे दो दो तीन तीन मिनट तक सेकेंगे, एक तरफ से दो मिनट तक इधर से सेकेंगे। अब देखिए इस तरह इस तरह से रखने से ये जो कुल्हड़ है वो अंदर से गर्म हो जाएगा और इस तरीके से हमें इसकी जो पोजीशन है वो चेंज करते रहना है और अच्छे से सेकना है। तो जो हमारी चाय है वो अच्छे से बन गई है। अब जो कुल्हड़ है देखिए इस तरीके से हम गर्म करते रहेंगे, पर साइड से चेंज करते रहेंगे इसकी पोजीशन। ये जो चाय है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और देखिए आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं। अब जो है चाय को मैं छान लूँगी। चाय मेरी अच्छे से बन गई है। अब इसे हम छान लेंगे अच्छे से। आप देख सकते हैं मैंने चाय को छान लिया है और चाय को मैंने बहुत ही अच्छे से पकाया है। बहुत ही टेस्टी बनी है चाय। अब देखिए जो कुल्हड़ है आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से गर्म हो गया है ये। अब इसे और साइड से सेक लेंगे। अब बिल्कुल लो फ्लेम कर दी है मैंने गैस की। अब कुल्हड़ को देखिए मैंने एक कढ़ाई में रखा है, आप किसी भी बर्तन में रख सकते हैं, बट ये बहुत ही केयरफुली करना है आपको। और अब हम इसमें चाय ऐड करेंगे। देखिए इस तरीके से हम इसमें चाय ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा गर्म है कुल्हड़ और ये जो चाय है ये बहुत ही अच्छे से इसमें पक जाएगी ये और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे चाय में। तो आप देख सकते हैं कि कुल्हड़ कितना ज़्यादा गर्म है। जो चाय है वो बहुत ही अच्छे से पक रही है कुल्हड़ में। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और आप इसे आसानी से कुल्हड़ वाली चाय घर पे बना सकते हैं।
देखिए, इस तरीके से tandoori chai आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है देखिए, आप देख सकते हैं हमारी जो tandoori chai है वो बिल्कुल रेडी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब।